इस वक्त बड़ी खबर छपरा के मांझी थाना क्षेत्र से निकल कर आ रही है, जहां भूमिहार ब्राह्मण एकता मंच के नेता आशुतोष कुमार अपने काफिले के साथ छपरा के मांझी थाना के मुबारकपुर गांव पहुंच गए। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले फेसबुक पर पोस्ट कर आशुतोष कुमार ने कहा था कि छपरा की घटना बर्दाश्त से बाहर है, फिलहाल मैं जमशेदपुर में हूं और लौटते ही छपरा कूच करेंगे। और जैसे ही भूमिहार ब्राह्मण एकता मंच के नेता आशुतोष कुमार बिहार लौटते हैं, उसके बाद तुरंत अपने काफिले और 50 गाड़ियों के साथ छपरा पहुंच जाते हैं। तब तक मैं अपना परिचय बता दूं। नमस्कार, मैं हूं सोनू और आप देख रहे हैं Media Darshan. अब खबर को विस्तार से बताते हैं। कुछ दिन पहले भूमिहार ब्राह्मण एकता मंच के नेता आशुतोष कुमार ने फेसबुक से पोस्ट कर लिखा था कि छपरा की घटना बर्दाश्त से बाहर है, फिलहाल मैं जमशेदपुर में हूं और लौटते ही छपरा कूच करेंगे। जैसे ही जमशेदपुर से बिहार पहुंचते हैं आशुतोष कुमार और तुरंत उसके बाद अपने दल बल के साथ या यूं कहें अपने काफिले के साथ धारा 144 लागू होने के बावजूद भी छपरा हत्याकांड के पीड़ित परिजनों से मुलाकात करने पहुंच जाते हैं। भूमिहार ब्राह्मण एकता मंच के नेता आशुतोष कुमार ने दिखा दिया कि हम स्वर्ण एकजुट हैं और फेसबुक पर हमने बहुत जगह पढ़ा भी कि हम भूमिहार ब्राह्मण राजपूतों के लिए खड़े हैं। अब राजपूत नेताओं को खड़े होकर इस बात का परिचय देना होगा कि हम भी साथ हैं। जब भूमिहार ब्राह्मण की जरूरत पड़ेगी तो राजपूतों को खड़े होकर साथ देने का परिचय भी देना होगा। अपने काफिले के साथ जैसे ही भूमिहार ब्राह्मण एकता मंच के नेता आशुतोष कुमार मुबारकपुर गांव पहुंचते हैं तो जिला अधिकारी के आदेश पर उनके काफिले को गांव के बाहर रुकवा दिया जाता है। तो उसके बाद तुरंत आशुतोष कुमार ने वहां के जिला अधिकारी से बात करते हैं, तब जाकर उनको सिर्फ चार लोगों के साथ गांव में जाने दिया जाता है। और कानून और संविधान के नियमों का पालन करते हुए आशुतोष कुमार मृतक के परिवार से मिलने अपने चार लोगों के साथ मुबारकपुर गांव पहुंच जाते हैं। मृतक के परिवार से मिलने के बाद परिवार को सांत्वना और हिम्मत बढ़ाते हैं और हौसला देते हुए कहते हैं कि न्याय जरूर मिलेगा। इधर मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि मृतक के परिजनों का बिहार के लोगों से अपील है कि इस घटना को जातीय रंग देने के बजाय हत्यारों को फांसी दिलाने की मांग की जाए। जहां तक उन्होंने कहा कि अपराध का कोई जात और धर्म नहीं होता, ऐसे लोगों पर सख्त कार्रवाई की जाए। उन्होंने यह भी कहा कि मुझे खेद है कि मैं बिहार से बाहर था और पहुंचने में थोड़ी देर हो गई, लेकिन इससे ज्यादा दुख तो इस बात से है कि इतनी बड़ी घटना के बावजूद अब तक बिहार का कोई भी नेता पीड़ित का आंसू पोंछने का हिम्मत नहीं जुटा पाया। इसके बाद वहां से आते ही अपने फेसबुक से पोस्ट कर सरकार से न्याय की गुहार लगाते हुए पीड़ित को इंसाफ दिलाने की मांग की। फिलहाल इस मामले में जैसे ही कुछ अप टू डेट आता है तो मैं बताने का प्रयास करूंगा। तब तक बने रहिए आप Media Darshan के साथ। मैं सोनू कुमार, धन्यवाद।